हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं माया उजालिया। आपका स्वागत है मेरे चैनल SWADVEDA में। आज हम बनाएंगे बारिश में बनाई जाने वाली सबसे पसंदीदा चीज़ पकोड़े। लेकिन आज हम ये पकोड़े कच्चे केले से बनाएंगे। आइए देखते हैं कच्चे केले के पकोड़े की रेसिपी।
पकोड़े बनाने के लिए हमने लिए हैं 4 कच्चे बनाना। इनको हम कुकर में डालकर एक विसिल आने तक पकाएंगे। एक विसिल लग गई है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ओपन करके बनाना को ठंडा करके छीलेंगे। पकोड़े के लिए जो हमने बनाना लिए थे उनको हमने ठंडा करके छील लिया और इसे छोटे छोटे से पीसेस कर लिए हैं। अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। केलों को हमने इस तरह से मैश कर लिया है। अब हम इसमें आधा कप बेसन मिलाएंगे, 2 छोटे चम्मच चावल के आटा और एक बड़ा प्याज कटा हुआ, और साथ ही हम डालेंगे अजवाइन और जीरा का पाउडर। इसे हमने दोनों को मिला के अजवाइन और जीरा को एक दरदरा सा पीस लिया है और इसमें हम डाल देंगे। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है पकौड़ों के लिए, ये बहुत ही ज़रूरी है। 1 चम्मच मिर्च डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, 1/4 छोटे चम्मच हींग, नमक स्वाद अनुसार, हरा धनिया। अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब हम इन सबको ये है हाथ से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको पानी की ज़रूरत है थोड़ा सा, इसमें हम थोड़ा सा पानी और मिलाएंगे जिससे कि ये पकोड़े का बैटर अच्छे से बन जाए। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा पानी और लगेगा। पकोड़े का बैटर हम ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, इसे टाइट ही रखेंगे। अगर हमने पतला कर दिया तो वो ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब करेगा और जो टाइट होता है वो कम ऑयल एब्जॉर्ब करता है। और इसमें हमने जो चावल का आटा मिलाया है उससे पकोड़े कुरकुरे बनेंगे। अब हमने एक कढ़ाई में ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल, और गैस ऑन कर दिया है। ऑयल गर्म होने देंगे। इसमें हम अब जीरा डालकर देख लेंगे। ये एकदम से ऊपर आ रहा है, मतलब कि ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें जो हमने बैटर बनाया है पकोड़े का, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। केयरफुली डालना है और छोटे छोटे पकोड़े इसमें छोड़ते जाएं।
गैस अभी फुल ही रखना है। अगर हम अभी गैस कम कर देंगे तो इसमें पकोड़े ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगे और ऑयल भी ठंडा हो जाएगा। अब हम इसे तरह से हिला देंगे, इनको टर्न कर देंगे। जब ये दोनों साइड थोड़ा थोड़ा सा पक जाए, इसके बाद गैस मीडियम करके पकाएंगे, जिससे कि ये अच्छे से crispy हो जाएंगे। अगर हम फुल पे ही इन्हें जल्दी जल्दी से पका लेंगे, ये रेड तो हो जाएंगे लेकिन अंदर से फिर कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए, अब हम गैस मीडियम कर देंगे। ये देखिए, पकोड़े अच्छे तरह से पक गए हैं और crispy भी हो गए हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से। बाकी के पकोड़े भी हम इस तरह से निकाल लेंगे।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो please like, share and subscribe कीजिए।